Jai Hind Dosto, कैसे हैं आप सब? I am ex serviceman and I am a lawyer. Friends, being a retired army person cum lawyer, I am happy to assist you in a legal matter. Therefore you can approach me for a legal advice. और इसके लिए आप मुझे मेल ड्रॉप कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। अब मैं बात करूंगा आज के वीडियो सेगमेंट की, जिसमें मैं आपके लिए लेके आया हूं एक awareness भरा पत्र। दोस्तों, OROP case की हियरिंग आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में honourable doctor justice D Y Chandrachud साहब द्वारा और honourable M S justice Bela M Trivedi के द्वारा की गई थी, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। इस मोशन हियरिंग में सभी फैक्ट्स पर आर्गुमेंट कंप्लीट नहीं किया जा सका, जिसके चलते ओरिजिनल OROP case की सुनवाई को भारत की सर्वोच्च अदालत ने 2 फरवरी 2022 तक के लिए मुलतवी करार दिया है। आप देख सकते हैं, tentatively case may be listed on likely to be listed on 2 February 2022, that is the fact. अब OROP case की फाइनल हियरिंग 2 फरवरी 2022 को की जाएगी और उम्मीद है कि उस दिन यह केस फाइनल जजमेंट तक पहुंच जाएगा और आप सभी पेंशनर्स को जो ओरिजिनल OROP से अफेक्टेड होंगे उनको फ़ायदा मिलेगा और आपका जो केस है वो एक अच्छी जजमेंट के साथ आपके समक्ष 2 फरवरी 2022 को होगा, जब आप सबको एक खुशी की न्यूज़ मिलेगी। और अब रुख करते हैं हम नेक्स्ट न्यूज़ का, जिसमें मैं बात करने वाला हूं pay protection for central government employees. दोस्तों, ये जो पत्र है ये एक इम्पोर्टेंट सर्कुलर है और ये सर्कुलर है कार्यालय रक्षा लेखा महानियंत्रक उलनबटा रोड, पालम, दिल्ली छावनी से। जैसा आप देख पा रहे हैं ये 8/9/2020 का है और इम्पोर्टेंट सर्कुलर है। उसका सब्जेक्ट है protection of pay, that is a very important for the reemployment of central government employees. इससे पहले कि मैं इस सर्कुलर को आपको अवगत कराऊं, मैं आपको लिए चलता हूं इसके रिगार्डिंग एक ऑफिस मेमोरेंडम जो निकला था उसको बताना बहुत ज़रूरी मैं समझता हूं। ये 5 अगस्त 2020 को निकला था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा ministry of personnel and public grievances and pension department of the personnel and training के द्वारा इसको निकाला गया था। सब्जेक्ट आपके सामने है। सब्जेक्ट है protection of pay the central government servant consequent to appointment to a new post in the different services और cadre in the central government through direct recruitment where either higher duties and responsibilities are involved or not, as the case may be under FR 22B1 in the 7 CPC scenario regarding. ये कहता है दोस्तों कि आपको जो है pay protection दिया जा रहा है, ये गवर्नमेंट की तरफ से आपके लिए एक ऑफिस मेमोरेंडम निकाला गया है। यह रूल डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के लागू लिए लागू होगा, जो प्रमोटी हैं उनके लिए लागू नहीं होता है। हायर ड्यूटीज़ इन्वॉल्व में इन्वॉल्वेशन हो या ना हो फिर भी ये आपको लागू होता है। और इससे पहले कि मैं इसमें आगे बढ़ूँ, मैं आपको बताना चाहूँगा कि pay protection होता क्या है। pay protection का मतलब होता है केंद्र सरकार की जॉब को छोड़ने के बाद न्यू जॉब ज्वाइन करने पर समान बेसिक पर जॉब ज्वाइन करना, या लोअर जॉब छोड़ के हायर पोस्ट ज्वाइन करना और हायर अमाउंट लेना, हायर बेसिक लेना, या हायर पोस्ट छोड़ के लोअर पोस्ट पर जाना और सेम पेमेंट सेम बेसिक्स लेना, उसके बारे में ये pay protection होता है। यानी बेसिक सैलरी को प्रोटेक्शन देने वाला रूल है, उसको प्रोटेक्शन ऑफ पे कहते हैं। यानी अपर पोस्ट में सैलरी ज़्यादा और लोअर पोस्ट पर भी पुरानी जॉब की बेसिक यहाँ पर आपको दी जाती है। ये है rule. Now I would like to pay your attention and on illustrations directly for your better understanding. अब बहुत सारी चीज़ें इसमें हैं, आप खुद पढ़ सकते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। ये रूल है, रूल पढ़ सकते हैं आप, और उसके बाद आगे भी इसने जो कुछ यहाँ पे लिखा है रूल्स के बारे में वो आप पढ़ सकते हैं, बट मैं आपको सीधा ले चलता हूँ इलस्ट्रेशन पे। इलस्ट्रेशन हमें समझने के लिए बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। यहाँ लिखा हुआ है, an officer was drawing pay of R S अठहत्तर हज़ार पाँच सौ in the cell six in the level eleven with D N I one seven two thousand eighteen before his appointment to a post in a level ten on एक चार दो हज़ार अठारह which does not carry duties and responsibilities of the greater importance than those attached to the post held earlier by him before such appointment. There is a provision of 2 years probation period in new post. ये कहता है कि एक अधिकारी हैं, ये जब है जबकि आप हायर पोस्ट से लोअर पोस्ट में जा रहे हैं। यहाँ पे ये अधिकारी हैं और इनकी पे अठहत्तर हज़ार पाँच सौ है और सेल सिक्स में पे लेवल इलेवन में ये काम कर रहे हैं। एज पर सेवन सी पी सी इनका इंक्रीमेंट एक सात दो हज़ार अठारह को बढ़ने वाला है, परंतु इन्होंने एक चार दो हज़ार अठारह को लेवल टेन पर पोस्ट ज्वाइन कर ली है, यानी लोअर पोस्ट ज्वाइन की है इन्होंने, जहां प्रोबेशन पीरियड का भी प्रावधान है दो ईयर का। अब ऐसी स्थिति में जो फ्रेश कैंडिडेट होगा उनको पे लेवल टेन में फर्स्ट सेल में बेसिक सैलरी छप्पन हज़ार और सौ रुपये रखी गई है, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, जो रिटायरी होगा उनको इस समान पोस्ट पर ज्वाइन करने पर भी बेसिक पे लेवल 11 की अठहत्तर हज़ार पाँच सौ से स्टार्ट की जाएगी। यहाँ आप देख सकते हैं, यानी कि उनको जो है pay protection मिल रहा है। और pay protection के यहाँ आपको ये क्लियर हो गया होगा कि छप्पन हज़ार सौ बिगिनिंग बेसिक सैलरी फ्रेशर के लिए है, परंतु रिटायरी को प्रोटेक्शन ऑफ पे के चलते अठहत्तर हज़ार पाँच सौ से बेसिक सैलरी मिलना शुरू होगा, जबकि ज्वाइनिंग डेट पोस्ट सभी समान है, लेवल समान है। दोस्तों, इन रिटायरी की पे का इंक्रीमेंट जो है टाइमली ऐड होता रहेगा तथा अठहत्तर हज़ार पाँच सौ सैलरी प्रोविजन पीरियड में कंटिन्यू रहेगी। As you watching on screen आप देख सकते हैं किस तरह से इनका जो है किया गया है। ये लिखा है ऑन एक चार दो हज़ार अठारह को बेसिक सैलरी अठहत्तर हज़ार पाँच सौ थी। ऑन एक सात दो हज़ार अठारह को तीन परसेंट इंक्रीमेंट होने के बाद बेसिक सैलरी अस्सी हज़ार नौ सौ हो गई। ऑन एक सात दो हज़ार उन्नीस को इनकी तीन परसेंट और बढ़ने के बाद अस्सी हज़ार जो है सॉरी तिरासी हज़ार जो है तीन सौ हो गई है। तो अब दोस्तों, जब संविदा समय एक चार दो हज़ार बीस को पूरा हो गया, तब इस अधिकारी की सैलरी दो इंक्रीमेंट के साथ तिरासी हज़ार तीन सौ है। तो अब इसको लेवल टेन के अकॉर्डिंग फिक्स करना है। लेवल टेन के अकॉर्डिंग जब फिक्स करना होगा तो उसमें देखना होगा नेक्स्ट हायर सेल जो बनेगा उसमें तिरासी हज़ार तीन सौ को फिक्स किया जाएगा। तो लेवल टेन में देखा जाएगा कि तिरासी हज़ार तीन सौ के आसपास हायर अमाउंट कौन सा है, उसके अकॉर्डिंग आफ्टर प्रोबेशन पीरियड इन अधिकारी की पे फिक्स की जाएगी, जो कि यहाँ आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, जो बनेगी चौरासी हज़ार नौ सौ। यानी कि इनको जैसे प्रोबेशन पीरियड ख़त्म होगा इनकी सैलरी बेसिक कितनी हो जाएगी, चौरासी हज़ार नौ सौ हो जाएगी, जबकि और जबकि जो फ्रेशर है उनको इतनी नहीं मिलेगी। परंतु एक चार दो हज़ार बीस को सैलरी इंक्रीमेंट नहीं जुड़ेगा क्योंकि इनकी सैलरी ऑलरेडी एनहेंस हो चुकी होगी, तो इनको अगला इंक्रीमेंट जो है दो हज़ार इक्कीस में मिलेगा। जब आप लोअर से हायर पोस्ट पर ज्वाइन करते हैं तब भी आपकी बेसिक आपकी बेसिक आपकी प्रोटेक्शन ऑफ पे के हिसाब से ही फिक्स की जाती है। जैसा कि अगला इलस्ट्रेशन आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये देख लीजिए, ये वाला है वो केस जब आप lower to higher post join करते हैं। पहला केस हमने पढ़ा था हायर टू लोअर पोस्ट, और उसके बाद एक और इलस्ट्रेशन है जो मैं आपको दिखाना चाहूँगा, जो है समान पोस्ट में ज्वाइन करने के लिए, समान लेवल पे जब आप ज्वाइन करते हैं तब pay protection आपके लिए तब भी मिलता है। यहाँ पर कोई लेवल चेंज नहीं होगा। यह pay protection एक एक दो हज़ार सोलह से लागू होगा, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं।
तो ये तो था ऑफिस मेमोरेंडम। अब मैं आपको दिखाना चाहूँगा इसके रिगार्डिंग PCDA ने सर्कुलर निकाला है, इस पर भी आप नज़र मारिए। दैट इज़ सर्कुलर, महत्वपूर्ण सर्कुलर है। यहाँ बताया F R F R twenty two B one के अंतर्गत केंद्र सरकार की सीधी भर्ती के माध्यम से अन्य सेवा या कैडर के अन्य नए पद पर नियुक्ति के परिणामस्वरूप केंद्र सरकार कर्मचारियों की वेतन सुरक्षा। ठीक है, ये रूल दिया है और इसमें काफ़ी कुछ यहाँ पे बताया है, आपको ये पढ़ना चाहिए थोरोली। कार्मिक प्रशिक्षण दिनांक पाँच आठ दो हज़ार बीस के कार्यालय ज्ञापन नियमों की प्रवृत्तियों के अनुरोध के साथ प्रेषित की जाती हैं कि नियमों का कड़ाई से अनुपालन और सुनिश्चित किया जाए। जो मामले उक्त नियमों में दिए गए शर्तों को पूरा करते हैं उन मामलों में विस्तृत विवरण और सेवा पुस्तिका के साथ ऑडिट रिपोर्ट प्राप्त करने के लिए रक्षा लेखा प्रधान नियंत्रक पेंशन इलाहाबाद को भेजा जाए। यानी कि ये बताया गया है कि इसमें किसी भी प्रकार की कोई त्रुटि एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, तो आपको जो है इन रूलों को पूरी तरह से फॉलो करना है। PCDA ने भी एक खास इंस्ट्रक्शन यहाँ पर दे दी है। इसके regarding fundamental duties, fundamental rules भी हैं, आप चाहो तो वो पढ़ सकते हो। That is the fundamental rules. ये देखिए काफ़ी लंबा चौड़ा ये है, आपको इसको थोरोली पढ़ना चाहिए और इसके लिए यदि इसकी कॉपी आपको चाहिए तो आप मुझसे मांग सकते हैं मेरे व्हाट्सएप पे। That's all for in this video. Jai Hind.